प्यारे बच्चों, ग्रीष्मकालीन अवकाश के बाद आपका हिंदी कक्षा में स्वागत है। आशा है आप सब अपने परिवार के साथ कुशल पूर्वक होंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके पीटी वन शुरू होने वाले हैं। आशा है आप सबने अपने सभी पाठ अवश्य याद किए होंगे और उनका अभ्यास भी किया होगा। आज की कक्षा में हम पूर्व में पढ़े गए पाठ, शब्द एवं पद के एक भाग, वर्ण तथा शब्द का दोहरान करेंगे। दोहरान में सर्वप्रथम हम वर्ण का अध्ययन करेंगे। वर्ण वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है जिसके हम और टुकड़े नहीं कर सकते। वर्ण दो प्रकार के होते हैं। पहला पहला भाग है स्वर और दूसरा होता है व्यंजन। सर्वप्रथम स्वर पढ़ेंगे। स्वर ग्यारह होते हैं। यह तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर। ह्रस्व स्वर में ए, ई, उ, री। दीर्घ स्वर में आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने कहा कि स्वर तीन प्रकार के होते हैं और यहाँ पर मैंने आपको दो ही प्रकार दिखलाए हैं। स्वर, तीसरे जो स्वर होता है वह प्लुत स्वर होता है, जो कि मैंने आपको पूर्व वाली वीडियो में बताया था। प्लुत स्वर हिंदी भाषा में कुछ ही जगह उपयुक्त किया जाता है, जिसमें जैसे कि ओम शब्द के अंदर हम प्लुत स्वर का प्रयोग करते हैं। यह कभी-कभी प्रयोग होता है, इसलिए इसका जिक्र कम किया जाता है। आगे हम वर्ण के दूसरे भेद व्यंजन के बारे में पढ़ेंगे। व्यंजन व्यंजन तैंतीस होते हैं। व्यंजन स्वरों की सहायता से ही बोले जा सकते हैं। स्वर की सहायता से बोलने के कारण इन्हें अधूरा कहा जाता है। जब हम व्यंजन को लिखते हैं तो इसके नीचे हलंत लगा होता है। स्वर के मिलने के बाद ही ये पूर्ण होते हैं। व्यंजन को भी तीन भागों में बांटा गया है। इसका प्रथम प्रकार है स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन 25 होते हैं। क से लेकर म तक सभी पाँच पाँच के ग्रुप में 25 व्यंजन स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। क वर्ग के अंदर क से लेकर य तक। इसी प्रकार च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, ये पूरे स्पर्श व्यंजन 25 हुए। स्पर्श व्यंजन के बाद हम पढ़ते हैं ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन में चार ऊष्म व्यंजन होते हैं, श, श, स, है। अंतस्थ व्यंजन अंतस्थ व्यंजन भी चार होते हैं, य, र, ल, व। इस प्रकार वर्ण पूर्ण हुए। अब हम शब्द की ओर चलते हैं। वर्णों के सार्थक मेल से ही शब्द बनते हैं। यानी कि जब वर्णों को सार्थक सार्थक यहाँ बोला है अर्थ के अर्थ के साथ, यानी कि जब वर्णों का सार्थक मेल होता है तो तो वह शब्द बन जाते हैं। जैसे मैं, ओ, है, ए, न, ए, यहाँ पर सबका आपस में मेल होकर शब्द बना मोहन। शब्द के दो प्रकार होते हैं, सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। जैसा कि मैंने आपको बताया, सार्थक सार्थक का मतलब है अर्थ के साथ, यानी ऐसे शब्द जिनका कोई ना कोई मतलब हो, पानी, जीवन आदि। निरर्थक शब्द वे शब्द जिनका कोई अर्थ ही ना निकलता हो, उन्हें निरर्थक शब्द कहा गया है। इस प्रकार शब्द शब्द के दो प्रकार हुए, सार्थक और निरर्थक। अब हम शब्दों के वर्गीकरण पर आते हैं। शब्दों का वर्गीकरण चार आधारों पर किया जाता है। सर्वप्रथम उत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद। उत्पत्ति के आधार पर हम शब्द के पांच भेद करते हैं: तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशज शब्द और संकर शब्द। उत्पत्ति के आधार पर तत्सम जो शब्द होते हैं वे संस्कृत भाषा के होते हैं, जिन्हें हिंदी भाषा में ज्यों का त्यों प्रयुक्त किया जाता है। तद्भव हिंदी भाषा के शब्द होते हैं जिन्हें मूलतः संस्कृत भाषा के होते हैं, लेकिन हिंदी भाषा में जब हम उन्हें प्रयुक्त करते हैं तो उनका रूप परिवर्तित हो जाता है। देशज, देश से उत्पन्न होने वाले शब्द, विदेशज जो विदेशी शब्द हो वो, और संकर दो शब्दों के योग से बनने वाले जो शब्द होते हैं उन्हें हम संकर शब्द कहते हैं। अगला प्रकार है रचना के आधार पर शब्द भेद। रचना के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योगरूढ़ शब्द। इनके इनके बारे में मैंने विस्तार से आपको पहले वाली वीडियो में बताया है। तीसरा है प्रयोग के आधार पर शब्द के भेद। प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। चौथा जो प्रकार है वह है अर्थ के आधार पर शब्द के भेद। अर्थ के आधार पर शब्द के भेद होते हैं एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, समरूपी भिन्नार्थक शब्द और अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। इस प्रकार हमने पढ़ा शब्द और शब्दों का वर्गीकरण।
आपके पीटी वन से पूर्व आपका मॉक टेस्ट भी होगा, जिसमें आपके 10 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन तथा पाँच ट्रू फॉल्स के प्रश्न होंगे। इसके अभ्यास के लिए मैंने एक अभ्यास पत्र आपके असेसमेंट में भेजा है। इसे आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उत्तर सहित अपनी उत्तर पुस्तिका में इसको पूर्ण करना है। आगे के दोहरान का, आगे के वीडियोस में हम जो बचा हुआ दोहरान है वह पूर्ण करेंगे। धन्यवाद।